Everyone, welcome back to my channel food flavour with spices. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ दिवाली स्पेशल एक न्यू स्वीट रेसिपी पिस्ता बर्फ़ी, जिसे कि हम बनाने वाले हैं मिल्क पाउडर के साथ। तो आज मैं बताऊंगी आपको वो टिप्स कि जिसके साथ आप घर में ही मिल्क पाउडर के साथ इतनी सॉफ्ट और यमी सी बर्फ़ी बना के तैयार कर सकते हैं। तो देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ कितनी सॉफ्ट सी बनी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं अपनी आज की रेसिपी। तो यहाँ मैंने लिया है एक पैन, उसमें मैं ऐड कर रही हूँ टू टेबलस्पून देसी घी और घी को हम यहाँ मेल्ट कर लेंगे। तो घी हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक कप दूध, मिल्क, और मिल्क को हम अच्छे से घी के साथ मिक्स कर लेंगे इस तरह से। और अब मैं यहाँ इसमें ऐड करूँगी एक कप पिसी हुई चीनी और इसे भी हम इस मिक्सचर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ फ्लेम जो है आपका मीडियम ही होना चाहिए। और इसके बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे ये मिल्क पाउडर। तो मैंने यहाँ पर 300 ग्राम मिल्क पाउडर लिया है और मैं इसे थोड़ा-थोड़ा इस तरह से ऐड करते हुए इसे लगातार इस तरह से मिक्स कर रही हूँ ताकि इसमें कोई भी लम्स ना पड़े। तो देखिए मैं इसे किस तरह से मिक्स कर रही हूँ, आपको इसी तरह से इसे मिक्स करना है अच्छे से। तो थोड़ी देर में आप देखेंगे कि जो ये आपका जो ये बैटर है कितना स्मूथ सा हो जाएगा। तो देखिए ये कितना अच्छे से स्मूथ हो गया है, कोई भी इसमें लम्स नहीं पड़ा है। और अब यहाँ जो हमारा मिक्सचर है धीरे-धीरे थिक होना स्टार्ट हो जाएगा। इसे हमें कंटिन्यूसली स्टेयर करते रहना है। और यहाँ हमारा जो ये मिक्सचर है काफ़ी थिक होना स्टार्ट हो गया है। हमें इसे लगातार इसी तरह से कुक करना है और फ्लेम आपका लो टू मीडियम ही होना चाहिए। और अब मैं यहाँ इसमें ऐड करूँगी इलायची पाउडर और इसे भी इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम यहाँ जो है फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है क्योंकि हमारा पैन जो है ऑलरेडी गर्म है। हमें इसी तरह लगातार चलाते हुए इसे मिक्स करना है। तो यहाँ हमारा जो बर्फ़ी बनाने का जो बैटर है वो बनके तैयार है। तो चलिए अब इसे निकाल लेते हैं ट्रे में। तो यहाँ मैंने एक ट्रे में बटर पेपर लगाया है और साथ ही थोड़ा सा घी के साथ ग्रीस कर लिया है। और यहाँ मैंने जो बैटर इसमें डाल दिया है। और अब मैं यहाँ इसे स्पैचुला की हेल्प से इस तरह से इस बैटर को सेट कर दूँगी। तो देखिए मैं किस तरह से इसे सेट कर रही हूँ। और अब मैं इस पर गार्निश करूँगी ये पिस्ता, जिसे मैंने सोक कर कर इस तरह से कट कर लिया है।
और इसे भी मैं इस स्पैचुला की हेल्प हेल्प से अच्छे से थोड़ा हल्के हल्के हाथ से प्रेस कर देंगे। तो अब हम इसे रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर ही, जब तक कि ये सेट होना हो जाए। तो देखिए यहाँ दो घंटे बाद मैं इसे चेक कर रही हूँ, यहाँ हमारी बर्फ़ी जो है अच्छे से सेट हो गई है। तो इसे अब निकाल लेते हैं और अब मैं इसके जो साइड्स हैं इसको कट कर लूँगी। और अब हम यहाँ पर जो ये बर्फ़ी के पीसीस हैं उन्हें कट कर लेंगे, जितने आपको छोटे या बड़े पीसीस में कट करना है। तो देखिए यहाँ हमारी पिस्ता बर्फ़ी बनके तैयार हो गई है। देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है इसका। तो चलिए अब हम इसे कर लेते हैं प्लेटिंग। तो देखा आपने कितना इजीली हम घर में ही पिस्ता बर्फ़ी बना सकते हैं, वो भी मिल्क पाउडर के साथ। मिल्क पाउडर आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। तो इस दिवाली आप ये मिठाई बनाइए घर में और एंजॉय कीजिए। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कीजिएगा। And thanks for watching my video. Bye bye.